तो दोस्तों ये मैंने कैसे बनाया photoshop 7.0 में और आप भी कैसे बना सकते हैं इस तरह का स्क्रॉलिंग टेक्स्ट इफेक्ट, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो दोस्तों मेरा नाम प्रदीप कुमार और आप देख रहे हैं abc4you YouTube channel. तो चलिए अब अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। तो जैसा कि हमने photoshop 7.0 ओपन कर लिया है और आपके पास जो भी पिक्चर है उसको आप photoshop में ओपन कर लीजिए। तो जैसा कि हमारे पास ये एक पिक्चर है, इसी को हम एग्जाम्पल में लेते हैं। तो ये पिक्चर हमने ओपन कर लिया। उसके बाद आप एक न्यू लेयर बनाएंगे जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको इसमें जो भी कलर फिल करना चाहें यहाँ फोरग्राउंड में सिलेक्ट करेंगे, जो भी कलर हो आप फोरग्राउंड में सिलेक्ट करेंगे और जो फोरग्राउंड का कलर है उसको फिल करने के लिए अल्ट के साथ बैक स्पेस प्रेस करेंगे तो वो लेयर में फिल हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद आप जो भी टाइप करना चाहें, टेक्स्ट टाइप करना चाहें उसको टाइप कर लीजिए। आप देख सकते हैं यहाँ से हमने फॉन्ट में एरियल सेलेक्ट किया हुआ है और बोल्ड के लिए ब्लैक, और यहाँ से जो फॉन्ट का साइज होगा अपने अनुसार इसको घटा बढ़ा सकते हैं। और यहाँ से हम कलर अभी कोई सा भी रख लेते हैं क्योंकि कलर से हमें मतलब नहीं रहेगा। तो आप जो भी लिखना चाहें उसको लिख लीजिए। तो जैसे कि मैंने हेलो लिखा और यहाँ से अपने पेज के अनुसार इस टेक्स्ट को बड़ा कर लेंगे। वीडियो बहुत छोटा होगा लेकिन जानकारी बहुत अच्छा होगा मेरे दोस्त। आप वीडियो को अंत तक देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि मैं डेली इसी तरह का वीडियो पब्लिक करते रहता हूँ। कुछ टाइम नहीं मिलने की वजह से दो तीन दिन जैसे कि सप्ताह दिन हो गया वीडियो पब्लिक किया हुआ, तो एक वीडियो मैंने कल भी डाला था animation का ही और इस वीडियो में मैं animation का ही वीडियो आप सभी का साथ शेयर कर रहा हूँ। तो यहाँ से हमने ये टाइप कर लिया। उसके बाद आप क्या करेंगे, ये जो लेयर है इस पर आप डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको क्या करना है, जैसा कि ब्लेंडिंग ऑप्शन डिफ़ॉल्ट, यहाँ इस वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट करना है और यहाँ से फिल ऑपेसिटी, ये आप देखिए एडवांस ब्लेंडिंग में आपको आना है और फिल ऑपेसिटी को कम कर लेना है और यहाँ से डिप कर लेना है। तो जो नीचे का बैकग्राउंड में जो भी इमेज आप लगाएंगे वो शो होगा, आप देख सकते हैं। उसके बाद ओके कर देंगे तो ये देखिए इस तरह से, और इसमें आप जो भी इफेक्ट देना चाहें अपने अनुसार दे सकते हैं। तो यहाँ से देखिए इनर ग्लो हम सिलेक्ट करेंगे यहाँ से, और यहाँ से जो भी आप कलर वलर चेंज करना चाहें कर सकते हैं। थोड़ा सा हम साइज में बड़ा कर लेंगे जैसा कि ये रहा। उसके बाद आप स्ट्रोक देना चाहें तो यहाँ से देखिए स्ट्रोक, और यहाँ से वाइट का देना चाहें तो वाइट दे दीजिए, रेड का देना चाहें तो रेड दे दीजिए, जो भी आप कलर देना चाहें अपने अनुसार दे सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ से ऑपेसिटी कुछ कम कर लेंगे ताकि हमारा जो टेक्स्ट होगा वो दिखने में अच्छा लगेगा। तो ये आप देख सकते हैं। और थोड़ा सा इसका भी ऑपेसिटी आप 95% रखेंगे तो और बेहतर इफेक्ट दिखेगा। तो ये देखिए इस तरह से, तो ये हमारा डिज़ाइन रेडी हो गया।
अब हम बात करते हैं कि इसको animation कैसे करेंगे, फुल डिटेल्स के साथ बताऊंगा मेरे दोस्त, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, जानकारी कुछ अच्छा सीखने को मिलेगा। तो यहाँ से ये हो गया। अब आप क्या करेंगे, इसको स्क्रॉल, जैसे कि यहाँ से स्क्रॉल करके इधर लेके आना है, लास्ट में इसको छिपा लेना है। थोड़ा सा दिख रहा है तो इसको हम इस तरह से छिपा लेंगे। अब आप क्या करेंगे, यहाँ से इमेज रेडी ये जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। मैंने ऐसे बहुत सारे वीडियो animation पे बना दिए हैं, ऊपर आई के बटन पे देखिए लिंक आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा। और इस चैनल पे 400 से ज़्यादा वीडियो पब्लिक हो गया है, तो आप जाके चैनल पे एक एक करके वीडियो देख सकते हैं। बहुत ही यूजफुल वीडियो है मेरे दोस्त, तो चैनल पे जाके ज़रूर चेकआउट कीजिए। तो देखिए अगर आपके पास जो photoshop का लेटेस्ट वर्जन है तो यहाँ से विंडो मेनू में जाके और यहाँ से टाइमलाइन या फिर animation का ऑप्शन रहता है, तो डायरेक्टली आप यहीं पे animation करवा सकते हैं। लेकिन 7.0 में क्या है कि यहाँ पर ऑप्शन नहीं है, तो इसके लिए आप देखिए यहाँ से इमेज रेडी भी इसमें रहता है। तो एक फ्रेंड का कमेंट आया था एरर आ रहा था, तो उसको देखिए एरर आता है सॉफ्टवेयर करप्ट होने के कारण, तो यहाँ से इमेज रेडी भी आ जाएगा। जैसे कि हम आपको सिलेक्ट करके दिखाते हैं, ये देखिए ये डिफ़ॉल्ट में जब photoshop इंस्टॉल करेंगे 7.0 तो ये ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाता है। तो आप डायरेक्टली यहाँ से भी जाके और मैनुअली एडिटिंग कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ photoshop में एडिट कीजिए, कोई डिज़ाइन बनाइए और उसको इमेज रेडी में ओपन डायरेक्ट यहाँ से कर सकते हैं। तो चलिए इस पर हम क्लिक करते हैं, तो ये देखिए ओपन हो गया। ओपन होने के बाद आप क्या करेंगे, इस लेयर को डुप्लीकेट कर लेना है। जैसे कि कंट्रोल हम जे करेंगे तो ये देखिए तो ये ट्रांसपेरेंस में हो जाता है ऑटोमेटिक कन्वर्ट, तो हमें ये नहीं चाहिए। तो ये जो हेलो लिखा हुआ है टेक्स्ट वाला लेयर, इसको ड्रैग करके और यहाँ से डुप्लीकेट लेयर बना लेंगे तो ये कॉपी हो जाएगा। अब आप यहाँ से क्या करेंगे, एक न्यू फ्रेम बना लेंगे, जैसा कि इस पे आपको क्लिक करना है और ये हमारे पास दो फ्रेम है। तो फर्स्ट पे हमारा एक लेयर रहेगा, सेकंड जो फ्रेम है इस पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको ड्रैग करके इधर छिपा लेंगे लास्ट में राइट साइड में। ये देखिए इस तरह से इतना पर हम छुपा लेंगे। उसके बाद आपको ये दोनों जो फ्रेम है ये दोनों फ्रेम को शिफ्ट के साथ सिलेक्ट करना है और यहाँ से देखिए ये जो ट्विंस animation फ्रेम है इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ आप 100 से ज़्यादा फ्रेम नहीं बना सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेम्स टू ऐड, तो यहाँ से पूरा 100 दे दीजिए और ये सब सेटिंग आपको सेम रहने देना है। उसके बाद ओके कर लीजिएगा।
ओके करने के बाद ये देखिए ऑटोमेटिक ये सौ फ्रेम बन गया। अब आपको एक बार हम प्ले करके दिखाते हैं। यहाँ से प्ले हम करेंगे तो ये देखिए मेरे दोस्त, और ये लूप ऑप्शन है, जैसे कि बार बार चलते रहेगा जब तक आपका डिस्प्ले दिखाएगा, जब तक ये animation चलते रहेगा, और इसे कहीं भी शेयर कर सकते हैं। तो अभी ये देखिए ऐसा लग रहा है कट कट के आ रहा है, तो ऐसा नहीं है। जब आप सेव करेंगे तो अब देखिए थोड़ा बहुत ठीक हो गया। धीरे धीरे ये रेंडरिंग होने में समय लगता है, तो धीरे धीरे ये ठीक हो जाएगा। अब बात करते हैं कि इसको सेव आप कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ से देखिए इसमें तो इमेज रेडी है, तो इसमें आप तो जो वीडियो होता है उसमें तो रेंडर नहीं कर सकते हैं। इसके लिए आप Photoshop seven point sorry Photoshop C S six में जाके कन्वर्ट कर सकते हैं वीडियो में। तो यहाँ से देखिए, ये देखिए यहाँ से आपको जाना है फाइल मेनू में और यहाँ से सेव फॉर ऑप्टिमाइज, यहाँ से सेव ऑप्टिमाइजेशन, और यहाँ से दोनों वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। और उसके बाद चलिए इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से तो ये फॉर्मेट जी I F automatic रहता ही है, और यहाँ से जो भी नेम देना चाहें वो आप दे सकते हैं। उसके बाद आप जहाँ भी सेव करना चाहें कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद सेव करेंगे तो यहाँ देखिए ये टाइमिंग चलेगा और ये ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद आपको इसको तो यहाँ से हम क्या करेंगे, ये जो क्रोम ब्राउज़र है इसको ओपन करते हैं। photoshop में जो डायरेक्ट आप ओपन करेंगे, सॉरी कंप्यूटर में जो डायरेक्ट ओपन करेंगे तो वो जो इंटरनेट एक्सप्लोर होता है उसमें ओपन होता है। तो हम यहाँ से क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिए। उसके बाद इसको क्या करेंगे, मैंने डेस्कटॉप पे सेव कर लिया है, ये वाला रहा animation, और इसको हम यहाँ से क्रोम ब्राउज़र में ओपन करेंगे तो ये देखिए आपका animation कुछ इस तरीके से चलेगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगे तो LIKE SHARE ज़रूर कर दीजिएगा। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक के साथ।